मित्रों जय माता दी, आप देख रहे हैं धर्म सिक्षा, धर्म सिक्षा में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं आज इरू हूँ, आज का संपून रासी फल लेकर, यह संपून रासी फल है रविवार यानि की 7 अगस्त 2022 का, अगर आज के पंचांग की बात करें, तो आज है व अनुराधा रहने वाला है, अनुराधा नक्षातर आज दिन के एक बच कर पांच मेर तक रहेगा, तदुपान जेश्ठा नक्षातर आरंब हो जाएगा, वरत्यवार में ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन आज रवियोग अहु राते तक रहने वाला है, मित्रों आज का संपून पंचांग अगर आपको जानना है, तो डिस्किप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहाँ जाकर आप आज का पंचांग विश्दार पूरवक जान सकते हैं, एक-एक मोहुर तो वाय में जान सकते हैं, आज के संपून रासिफल के वीडियो में हम जानने वाले अकुल 12 रासियों का आज का रासिफल, साथ हम जानेंगे आज का सुब समय, असुब समय, दिसासूल, सुब खाद्य, रासिय उनुसर क्या खाद्य पतात आपके लिए सुब रहेगा, रासिय उनुसर कौन सा रंग आपके लिए सुब रहेगा, रासिय उनुसर कौन सा ल और 12 रासि का रासि फल को बताना आरम करूं। उससे पहले आए एक नझे डाले आज के ग्रहों के स्थेती पर। क्योंकि ग्रằng कि च्ठी पर। ग३ुरो आजमेन रासि में विराजित है। तो इन्हीं सभी ग्रहों का मिराद दाहाल। आज के रासी फल में हम जानेंगे तो आईए बात करेंगे आप पहली रासी मेस रासी की मेस रासी मचंद्रमा छठे स्थान में वीराजी था आज जिसके फ्रसुब आज आपके कोई राज सावजनिक हो सकते हैं तो सचेतर हैं आज किसी पर अक्राम खोने के बज़ाए सांती स काम लें आपके दोस्तों का सहयोग भी आपको प्राप्त होगा परिश्रम आपको ज्यादा करना पर सकते आज आज वाहन चलाते समय भी साब्धानी आपको बढ़तनी चाहिए व्यापार अधन की बात के तो आपकी आर्थिक स्थिति सुद्रेड होगी बच्चों से जोरे म महनत से ज़दा फल की प्राप्ति भी हो सकती है तो महनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिलकुल ना रखें सुद्रेड की बात करें तो आज अपने जीवन साथी को समय दे पायेंगे जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जाने का प्रोग्राम भी आपका बन सकता है और यहां आ प्रसुप आज आप अपने कामों में वैस्त रहेंगे आज आप पर काम का लोड ज्यादा रह सकता है आज अपने क्रोध पर नियंतन रखें या क्रोध आपको हानी करा सकता है विरुजगार जातकों को किसी मित्र के सहयोग से नोकरी लग सकती है परिवार की किसी विश्यश चिंता का समाधान भी हो सकता है सरकारी कारियों से आपको सफलता मिलेगी व्यापार और धन की बातकर व्यापार में कोई नई यूजणा बन सकती जिससे आपको फायदा होगा आज आप लेन दिन में साबधानी बरते हैं निवेस अगर करना भी हो तो किसी अनभवी रोगो की सलास ही करें व्यापार और धन के बाद बात करेंगे विद्यार्थी की विद्यार्थियों कमण आज परहाई में कम लगएगा कुछ विद्यार्थी आज अपने परिक्षा पाई नाम और सहमद भी रह सकते हैं स्वास्त की बात कर आज जीवन साती से अन्वन की संभावना बन रही है तो अपने आप पर नियंतर रखें और संबंध अच्छे बना के रखें आज कि चांडी के बरतल में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब सीधी बात कहेंगे तो आपको फायदा होगा नए कामकाज के प्लैनिंग हो सकती है आज किन किसी दस्तावेज पर गरहस्ताक्षर करते हैं तो सोच समझ कर ही करें परिवार या फिर पैसे जुरी भी परिशानिया आ सकती है मन में घबरहत रह सकती है विवादों से आपको ब किसी प्रकार की चिंता रह सकती है ठकान और अलच से भी बना रहेगा प्रेम समंद की बात के जीवन साथी के साथ आपको दिन अच्छा भी देगा जीवन साथी से सिम्मान और प्यार की प्राप्ति आपको होगी आज किन मूं की दाल खायेंगे तो आपके लिए सुब रहे और आप अपने जीमेदारी का निर्वाह भी अच्छे रहंग से कर पाएंगे आसपास के लोग आपकी परसंसा करते हुए भी दिखेंगे मकान या काम करने के जगह के विशे में बदलाव का मन आपका हो सकता है आपका पूजा पाथ में मन लग सकता है आज वाहन या जमीन ख कर रखें तो वहाँ से भी फाइदे आपको हो सकते हैं विद्यार्ति की बात के विद्यार्तियों के लिए आज की अच्छा रहने वाला है कुछ अध्यान करने का आवसर आपको प्राप्ट होगा जो विद्यार्ति इंजिनर्ईरिंग के छेतर से जुले हुए हैं उन्हीं ज्यादा मेहनत भी करना पड़ सकता है स्वास्ति की बात करें सांस से समंदित कोई विमारी या मौसमी रोग होने की संभावना बन रही है आज आपकी मानसिक सांती और इस्थी रह सकती है किसी प्रकार की चिंता रह सकती है प्रेम समंद्ध की बात के लिए आज की अच्छा नौर रहने वाल है बात करें सिंगरासी की सिंगरासिम चैनरमा दस्वे एस्थान में विराज़ित है जिसके प्रसियों आपकी रहन सायन की स्थेदी में सुधार आ सकता है कूछ समाचिक कारी करनेका अवसर भी प्राप्ट हो सकते हैं आज अपना काम आप जितनी भी विद आपकी आये में बढ़ोतरी होगी, खर्ज भी आपके बढ़ते वे निजर आ रहे हैं। आपके बचाय हुए पैसों में आज कमी आ सकती है। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों का ठकान और अलस मैसूस हो सकता है। इन दोनों पर विजय प्राप्त करने की कोशिस करें, सफलता तभी मिलेगी आपको। बात करेंगे स्वास्ति की, तो अपने स्वास्ति का ध्यान रखें, बेट समन्दी छोटी मोटी बिमारियों से पीरित रह सकते हैं, ग्यास हो सकता है। तो बाहर के खाने से बचें, मसाईदार खानों से आपको बचना चाहिए। इससे आपका स्वास्ति खराब हो सकता है। मित्रों का भरपूर सहयोग आपको मिलेगा। आज आप अपने मन की बात किसी से सेर ना करें। आज हो सकता है आपकी गत्वीधियों पर कोई और भी नजर रख रहा हो। तो साब्धान रहें। अपनी हर रोज की आदतों से बिल्कुल बचें। माता पिता का अपको भरप मन परहाई में लगेगा। जो विदार्थी मेहनत करेंगे उन्हें सफलता की प्राप्ती भी होगी। स्वास्त की बात करें। स्वास्त के देश्टी से आज की आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। सुबह सुबह अंकुरित अराज खाएं से आपका पेट साप रहेगा और आप स्वास्त भी रहेंगे। प्रेम समंध की बात के प्रेम समंधों के लिए आज का इं मिलाज़ला रहेगा। जीवन साथी से कुछ वाधिवाद हो सकते हैं तो आज के थरा समल कर बॉले मधूर बॉले विवादों से बचें। आज के चांदी के बरतन में खीर खाए आज का बनाया हुआ योजना आपको आने वाई दिनों में सफलता की प्राप्ति करा सकता है। जो रातक मकान या भूमी खहिदने का प्रियास कर रहे हैं। उनकी खोज पूरी हो सकती है। आज पूरे दिन आप अपने पारिवारी काम में व्यास्ते रहेग सकते हैं। धार करना हो तो नियोजी धंग से करें। बड़े बुजरुगों की सला से करें। सला मसला करने के बाद ही करें। आज किन खर्चों में आपके बढ़ोत्री हो सकती है। जमा किये हुए पैसों में कम ही आ सकती है। लेकिन आए के सुरोतों में बढ़ोत्री भी संभव है। देख पारों उनका स्वास्तित और डग मुगा सकता है तो उनका ध्यान रखने की आवेश सकता है अज प्रेम समंध की बात करें प्रेम समंधों के लिए आज किन मध्यम रहने वाला है जीवन साथे के साथ कुछ हलकी नोग जोंग हो सकती है लेकिन बाद में सब कुछ सामाने भी हो जाएगा आज किन चावल अपने खादबदात में सामिल करेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग सुनारारंग लखी नंबर रहने वाला है नोग बात करेंगे विश्चीक रासी की विश्चीक रासीम चंद्रमा आज पर्थरमस्थान भी बना रहेगा आज आपको सलाह दी जाती है कि किसी भी मामले को हलके में ना ले अपने भावनाओं पर नियंतन रखें कैसी से भी अपनी बिदेल की बात आज सेर ना करें खास करके ऐसी कोई बात जो आपको कल को हानी पहुचा सकता हो क्योंकि आपके द्वारे बताए गई नए वस्तर और अहुसन खर्इदने के योग भी बन रहें विद्यार्थी की बात करद विद्यार्थियों के लिए आज किन थोड़न thinking करया अक रहे रहे सकता है आपको आलसी और निंदरा आ सकती है तो आलसी और निंदरा कर त्यागकर इन свет बैश्य पर विजय प्राप्त क सकती है दामपत्य जीवन आपका अच्छा रहने वाला है आज किन मसूर की डाल खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग लाल रंग लकी नमद आठ रहने वाला है बात करेंगे अब धनुवासिकी धनुवासिम चंद्रमा दूसरे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज किसी धार्मिक यातरा पर जाने के आपके योग बन सकते हैं आपके कोई महतुकान छाजपूरी हो सकती है आज के दिन आप अपने कारी में वैस्त रहेंगे किसी फालतू के काम के कारण भी आपका समय बरबाद हो सकता है तो इस बात का दिहान रखें और अपना समय अपने कारी छित में ही लगावें आज आपके लिए अनुकूल इस्तिती बनी रहेगी आज आपने मन की करने की कोसेश भी करेंगे व्यापार और धन की बात करें व्यापार में जोखिम देने साब को बचना होगा किसी को अगर आपने पैसे उ स्वास्ति के बात करें तो किसी पुराने रोग से चुटकारा मिल सकता है स्वास्ति आपका अच्छा रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्ति का ध्यान जोड़ रखें प्रेम समन्द की बात के तो आज अपने जीवन साथी के व्यवहार से साब्धान रहें अचानक से में विराजित है जिसके प्रसुप आज आपके आतमिस्वास में बढ़ोतरी हो सकती है और फिस के कुछ महत्पून कार्य आपको करने पड़ सकते हैं आज अगर आप अच्छी योजना बना करी महिनत करेंगे तो आपको सफलता की प्राप्ती होगी धारीर रखें दिन पर अच्छी खबर भी मिल सकती है आज अगर आप कोई धार्मी कारी करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी व्यापार और धन की बात करें तो आई के स्रोतों में बढ़ोतरी होगी नोकरी में भी तरक्की हो सकती है लेकिन साथ ही ऑफिस में वाद व्याद की स्थिति स्वास्त की बात करें स्वास्त की द्रिष्टी से आज के आपके लिए बढ़िया रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्त का ध्यान जोड़ रखें प्रेम समंत की बात करें तो अपने जीवन साथी की भावनाओं का ख्याल रखें आज आपके जीवन साथी ज्यादा भाव आज किन लोही के बरतन में खाना पगाएंगे खाना खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग औरेंज क्लार लखी नमर रहने वाले पांच बात कमें अब कुमरासी की कुमरासीम चंद्रमा आज चोथे अस्थान में विराजी थे जिसके प्रसुब आज आपके सोचे हुए कारी पूरे हो सकते हैं साथ ही आपके कोई परिजन आपसे नाराज भी हो सकते हैं आज वाहन साबधानी पूरवक चराएं दुरुघटना हो सकती है आज आपके भाबनाई आप पर हावी भी हो सकती है जिससे आपके बने विय कारी भी बिगर सकते हैं तो अपनी भाबनाओं पर नियमतने जोरु रखें नए वाहन खेदने का मन आपका हो सकता है मकान और भ पत्ते मिलने के योग बन रहे हैं महिला जातकों के आयमे विर्धी भी होगी विद्यार्थी की बात के जोरा तक मेडिकल के विद्यार्थी हैं उनके लिए आज के अच्छा रहने वाला है सफलता मिलेगी उनको स्वास्त की बात के आज आज आपके सिर में दर्दर रह सकता गोलूमिला कर आज आपका स्वास्त बढढ dollar हम रहेगा पाइम सवनुत के बात करेंगे सुछ दला हो भजन करते आपके लिए आकी मिस्वास पांचमे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज आप घर तथा ओफिस दोनों के जिम्मेदारियां अच्छे से निवा पाएंगे आपका आत्मिस्वास भी बढ़ेगा आज आपका जादतर समय आपके सुपचिंत्वों के साथ बीतेगा किसी से कुछ उपार की पाप नोकरी में पभिवर्तन की सम्भावना बन सकती है उच्चेपद की प्राप्ति आपको हो सकती आपके आयEMे विर्दी होगी प्रेम समय प्रेम समंद्ह के लिए आजके अच्छा रहने वाला है जीवन साथी का सहयोग और प्यार आपको मिलेगा जीवन साथी के सहयोग से आपके काम भी बनेंगे आज की अरहर की डाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग लाल रंग लखी नम्मर चार रहने वाला है तो मित्रों ये तो था आज के 12 रासी का रासी फल आप जानने थें आज का सुब समय आज का सुब समय यानि की गुलिक काल रहने वाला है दिन के 3 बचकर 47 मेर से लेकर सामके 5 बचकर 27 मेर तक इस समय में कोई भी नया कारी आरम करेंगे तो उसमें आपको सफलताहत लगेगी आज का असुब समय यानि की राहू काल रहने वाला है साम के 5 बचकर 27 मर्च लेकर साम के 7 बचकर 7 मर्च तक इस समय में कोई भी नया कारी करने से बिल्कुल बचें इसमें आपको और सफलताथ लग सकती है दिसासुल 25 मर्च निसा में 25 में किसी भी खास प्रियोजन से याता ना करें यहाँ पर आपको नुक्सान हो सकता है सुब खाद्याज का पान रहने वाला है पान का छोटा टुकरा खाकर भी याता अरम करेंगे किसी नए कारी को करेंगे उसमें आपको सफलताथ लगेगी तुम तरो यह तो थाज का संपून रासी भल कल के संपून रासी भल के लिए जूरे रहे धर्मसिक्चा के साथ और देखते रहे हैं धर्मसिक्चा जे माता दी